एक एक करके सभी रिपोर्टर्स का रुख करेंगे। सबसे पहले दिल्ली चलते हैं, विनय आपके पास आएंगे क्योंकि हाई प्रोफाइल मीटिंगों का जो दौर है वो जारी है। कल पीएम ने मीटिंग करी थी, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तरफ से एक हाई लेवल मीटिंग हुई थी और आज केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मीटिंग करने वाले हैं। ये बताइए, दुनिया में कहीं कुछ भी हो उसका सीधा असर भारत पर जरूर होता है, ये अभी तक का अनुभव कहता है। कोरोना की स्थिति जो हम देख रहे हैं इन दिनों चीन में, जापान में, यूएस में या फिर बाकी देशों में, ऐसी स्थिति भारत में ना उत्पन्न हो, उसको लेकर किस तरह से तैयारी की जा रही है और क्या कुछ खास?
तैयारियों की बात की जाए तो आज तीसरा दिन है जब हाई लेवल मीटिंग है। इससे पहले बुधवार को स्वास्थ्य मंत्री ने स्वास्थ्य मंत्रालय और स्वास्थ्य अधिकारियों के साथ बैठक की थी और गुरुवार यानी कि बीते कल की बात की जाए तो खुद प्रधानमंत्री ने हाई लेवल मीटिंग ली। आज भी एक हाई लेवल मीटिंग है, दोपहर तीन बजे ये मीटिंग होगी जिसमें स्वास्थ्य मंत्री देश के सभी राज्यों के साथ स्वास्थ्य मंत्रालय देश के सभी राज्यों के स्वास्थ्य मंत्रियों के साथ बैठक करेंगे। इस बैठक का मुख्य उद्देश्य यह रहेगा कि सभी राज्यों की स्थिति स्वास्थ्य मंत्री जानेंगे कि किस राज्य में अभी कितने कोरोना के केसेस हैं, आ, क्या पिछले कुछ दिनों में कोई ऐसा केस आया है जिसका वेरिएंट अलग हो, अभी कितने बेड उपलब्ध हैं, और साथ ही साथ ये भी जानना चाहेंगे स्वास्थ्य मंत्री इस बैठक में कि कितना तैयार है कौन सा राज्य और अगर आपातकालीन स्थिति आती है तो केंद्र सरकार से क्या मदद चाहिए होगी। ये तमाम डाटा, तमाम रिपोर्ट यहाँ पे स्वास्थ्य मंत्रालय एक तैयार करेगा, जिसके बाद ये माना जा रहा है कि केंद्र सरकार की तरफ से कोई डिसीजन यानी कि कोई निर्देश जारी किया जा सकता है जिसको कोरोना की लड़ाई में अहम माना जा सकता है। और भारत सरकार अभी से तैयारियां इसलिए कर रही है कि देश ने साल 2020 और 2021, खासतौर पे 2021 का वो दौर जहां पे त्राही त्राही मच गई थी, ऑक्सीजन की कमी हुई थी, कई परिजन अपने परिजनों को अपने सामने दम तोड़ता देख रहे थे, वो दृश्य दोबारा ना आए, इसको लेकर भारत सरकार अलर्ट है। आज भी हाई लेवल मीटिंग है। हाई लेवल मीटिंग के बाद क्योंकि कल प्रधानमंत्री ने मीटिंग ली थी, प्रधानमंत्री की मीटिंग में स्वास्थ्य मंत्रालय और साथ ही साथ गृह मंत्रालय के जुड़े लोग, अधिकारी मौजूद थे, गृह मंत्री, स्वास्थ्य मंत्री उसमें मौजूद थे। तो अब जो आज मीटिंग होगी उसकी रिपोर्ट तैयार की जाएगी कि किस हर राज्य के हिसाब से, हर राज्य के स्थिति के हिसाब से वो रिपोर्ट तैयार होगी और उसके बाद ये माना जा रहा है कि केंद्र सरकार की तरफ से कोई निर्देश आ सकता है। निर्देश में सबसे मुख्य तौर पर रहेगा कि मास्क मैंडेटरी हो सकता है।
ठीक है,
पहले भी हमने देखा है कि मास्क मैंडेटरी रहा है, मास्क ना पहनने वालों पर जुर्माना लगाया गया है। और मास्क अगर हम पिछले जब 2020 से लेके अब तक की बात करें तो पिछले सालों में ये रिकॉर्ड रहा है कि मास्क ने इस कोरोना की लड़ाई में अहम भूमिका निभाई है, क्योंकि ये डायरेक्ट किसी के संपर्क में अगर आ, आ, कोई डायरेक्ट खुली हवा में सांस लेने से रोकता है और ये अहम लड़ाई है। अगर दूसरा निर्देश की बात।
बिल्कुल विनय, हम देख रहे हैं कि यानी कि सतर्कता को लेकर कुछ कदम उठाए जा रहे हैं, लेकिन बहुत ज्यादा सख्ती अभी किसी भी बात को लेकर नहीं की जा रही है, क्योंकि जिस तरह से एयरपोर्ट पर भी रैंडम टेस्टिंग की बात की गई है, मैंडेटरी टेस्टिंग की बात नहीं की गई है। हम आएंगे आपके पास, लेकिन इसी बीच हम चलेंगे chandigarh. हमारे संवाददाता रवि चंदेल हमारे साथ वहां से जुड़े हुए हैं लाइव। रवि, chandigarh से क्या खबर है covid को लेकर, मामलों को लेकर, तैयारी को लेकर, स्थिति को लेकर?
देखिए, जिस तरीके से अगर हम haryana सरकार की सबसे पहले बात करें तो haryana सरकार द्वारा जो है वो सभी जिला सर्जनों को होम डायरेक्शंस जो है वो जारी की गई हैं कि सभी जो भी कोरोना संक्रमित मरीज हैं उनको जो है वो टेस्टिंग की जाए और बाकायदा उनको जीनोमिक सिनोमिक जीनोमिक सीक्वेंसिंग के आधार पर जो है उनकी टेस्टिंग की जाए और ये जानने की कोशिश की जाए कि आखिरकार इनके अंदर कौन सा वेरिएंट है, कहीं खतरनाक बी एफ सेवन वेरिएंट तो नहीं है। उसको लेकर खासतौर पर जो है वो टेस्टिंग स्पीड जो है वो बढ़ाई गई है। haryana की बात करें तो haryana के अंदर जो है लगभग चार हज़ार के करीब जो है वो सैंपल्स लिए गए थे और कल के दिन दो नए कोरोना के मामले जो हैं वो सामने आए, तो कुल मिलाकर इक्कीस हो चुकी है haryana के अंदर टोटल कोरोना संक्रमित मरीजों की संख्या। तो वहीं अगर chandigarh की बात करें तो chandigarh में भी जो टेस्टिंग है वो बढ़ाई गई है, तो कल chandigarh के अंदर जो है वो एक कोरोना पॉजिटिव मामला जो है वो सामने आया है। तो इसके अलावा पंजाब की बात की जाए तो पंजाब के अंदर मौजूदा समय के अंदर जो है वो नौ कोरोना संक्रमित मामले पंजाब के अंदर मौजूद है। तो वहीं अगर हिमाचल की बात करें तो हिमाचल के अंदर कल जो है वो छः नए मामले सामने आए, जिसके बाद से जो कोरोना पेशेंट्स की जो गिनती है वो लगभग चौबीस के करीब जो है कोरोना पेशेंट्स जो है वो हिमाचल के अंदर जो है वो सामने आ चुके हैं। तो निश्चित तौर पर जिस तरीके से केंद्र सरकार द्वारा वो द्वारा जो है वो लगातार समयबद्ध तरीके से जो है वो बैठकें ली जा रही है, मुख्य सचिवों की बैठक ली गई थी, तो आज जो है स्वास्थ्य मंत्रियों की बैठक ली जाएगी। निश्चित तौर पर क्या कुछ स्थिति है सभी राज्यों की, उसको लेकर जो है वो जानकारी जो है वो केंद्र सरकार के साथ स्वास्थ्य मंत्री साझा करेंगे। मेडिसिन की क्या कुछ स्टॉक्स जो है उनके पास अरेंजमेंट्स हैं उसको लेकर जो है जानकारी साझा की जाएगी। ऑक्सीजन प्लांट्स को लेकर जानकारी साझा की जाएगी। साथ ही साथ वेंटिलेटर्स की क्या कुछ सुविधाएं जो है वो राज्य स्तर पर है उसकी जांच जो है वो रिपोर्ट जो है वो केंद्र सरकार को जो है वो सौंपी जाएगी। जी।
बिल्कुल, तो यानी कि तैयारी पूरी है यहाँ पर भी। चलते हैं पानीपत, सुमित भारद्वाज हमारे संवाददाता वहां से हमारे साथ हैं। सुमित, पानीपत में कितनी सतर्कता बरती जा रही है कोरोना के बढ़ते हुए मामलों को लेकर, यहाँ पर कितनी तैयारी है इससे निपटने की?
देखिए, पानीपत एक औद्योगिक नगरी है और यहाँ पर पिछली बार भी देखने को मिला था, जैसे ही कोरोना के केस बढ़े थे तो क्योंकि यहाँ से लगातार जो यहाँ के वर्कर हैं, लेबर है, उनका दूसरे प्रदेशों से आना जाना लगा रहता है और यहाँ पर विदेशों से भी व्यापार होता है, तो इसलिए अब स्वास्थ्य विभाग पहले ही अलर्ट मोड पर है। स्वास्थ्य विभाग द्वारा तमाम जो तैयारियाँ जो है पूरी कर ली गई हैं। हॉस्पिटल के पीएमओ से हमारी बात हुई थी कल, फिर उन्होंने दोबारा से एक गाइडलाइन, एक लेटर जारी किया है जिसमें कहा गया है कि सभी की ज़्यादा से ज़्यादा टेस्टिंग करवाई जाए, अगर कोई भी संदिग्ध दिखता है तो उसकी टेस्टिंग करवाई जाए, उसको आइसोलेशन में रखा जाए। और साथ ही साथ उन्होंने सावधानी बरतने की यहाँ पर बात की है। उन्होंने कहा है कि जैसे पिछली बार जो कोरोना की लहर आई थी, सावधानी ही सबसे बड़ा बचाव थी, अब की बार भी वही करना है, मास्क लगा के चलना है, सोशल डिस्टेंसिंग से जो है वो पालन करना है और साथ के साथ भीड़ भाड़ वाले जो एरिया है उनसे बचना है। और उनका कहना है कि एहतियातन ही सुरक्षा है और अगर ऐसा कोई भी केस अगर बढ़ते हैं या सामने आते हैं, स्वास्थ्य विभाग द्वारा तमाम तैयारियां पूरी कर ली गई हैं, वो हॉस्पिटल चिन्हित कर लिए गए हैं। अगर प्राइवेट हॉस्पिटलों की उन्हें जरूरत पड़ेगी तो उनको भी नोटिस दे दिया गया है कि उनको पूरी व्यवस्था करनी है और तैयारियां रखनी है। सिविल हॉस्पिटल कभी भी उन्हें हायर कर सकता है अगर ऐसी स्थिति आती है तो। जी।
ठीक है, चलते हैं झज्जर प्रदीप धनखड़ के पास। प्रदीप, झज्जर का हाल बताइए, यहाँ पर क्या कोरोना का कोई मरीज पाया गया है और यहाँ पर भी गाइडलाइंस की अगर हम बात करें तो अभी सिर्फ सतर्क रहने के लिए कहा गया है या फिर कुछ चीजों को जरूरी भी कर दिया गया है?
जी अजीता, बिल्कुल सरकार की तरफ से औपचारिक रूप से कोई गाइडलाइंस नहीं जारी की गई हैं, लेकिन कोरोना से बचाव के लिए जो एसओपीज तैयार की गई थी उन्हीं का अनुपालना करके ही इस वक्त भी हम कोरोना से बच सकते हैं। बात करी जाए झज्जर जिले की, तो झज्जर जिले में छह से ज्यादा ऑक्सीजन प्लांट कोरोना के काल के दौरान बने हैं और ऑक्सीजन की कमी का खामियाजा काफी सारे मरीजों को पहली जब वेव आई थी तो भुगतना पड़ा था, सेकेंड वेव के दौरान भी काफी दिक्कतें हुई थी, लेकिन इस दौरान जो स्वास्थ्य विभाग है, जिला प्रशासन है, उसने सीख ली है और जो स्वास्थ्य सेवाएं हैं उन्हें बेहतर करने का काम किया गया है। झज्जर जिले में आधा दर्जन नए ऑक्सीजन प्लांट लगाए गए हैं, बायोपेप मशीनें मंगवाई गई हैं, इतना ही नहीं ऑक्सीजन कंसंट्रेटर भी जो है वो परचेज किए गए हैं। इसके साथ ही काफी सारे जो अस्पताल हैं उन्हें अपग्रेड करने का काम भी किया गया है ताकि किसी तरह की जो महामारी आती है, वैश्विक महामारी आती है तो उनसे निपटा जा सके। स्वास्थ्य सेवाएं जो है वो बेहतर हुई हैं, इनसे बिल्कुल नकारा नहीं जा सकता, क्योंकि पहले जो कोरोना आया तो उस समय जो प्रशासन है, स्वास्थ्य विभाग है, पूरी तरह से तैयार नहीं थे, लेकिन इस वक्त जो है स्वास्थ्य विभाग पूरी तरह से तैयार दिखाई दे रहा है। जो वैक्सीनेशन की बात है तो झज्जर जिले में फर्स्ट और सेकेंड डोज की 90% से ज्यादा लोगों ने डोज ली थी, लेकिन बूस्टर डोज लेने में लोगों ने कोताही बरती है। बाजारों में अब भी भीड़ दिखाई दे रही है। सर्दी का मौसम शुरू हो चुका है तो ऐसे में ओपीडी में रोजाना सर्दी, खांसी, जुकाम से पीड़ित मरीजों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है। टेस्टिंग भी जो है बढ़ाई गई है, लेकिन फिलहाल झज्जर जिले की बात की जाए तो इस वक्त कोई भी एक्टिव पेशेंट फिलहाल प्रशासनिक अधिकारियों की नजर में नहीं है। जैसे ही कोई पेशेंट आएगा तो उसके लिए प्रशासन पूरी तरह से तैयार दिखाई दे रहा है। स्वास्थ्य विभाग की तैयारियां भी पूरी कर ली गई हैं। जो प्राइवेट अस्पताल है वहां भी सूचना भेज दी गई है कि वो भी पूरी तरह से तैयार रहें। इतना ही नहीं, आ, काफी सारे जो आ, जो क्वारंटाइन के लिए जगह बनाई जानी थी वो भी पूरी तरह से तैयार कर ली गई है। अलग अलग जगह पर जो है टेस्टिंग के लिए पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। जितने भी सीएचसी सेंटर हैं, पीएचसी सेंटर हैं, सभी जगह टेस्टिंग अभी झज्जर जिले में संभव कर दी गई है। हर जगह टेस्टिंग हो सकती है। जी।